खबर क्रिकेट जगत से, जहां श्रीलंका के पूर्व क्रिकेटर लाहिरू थिरिमाने की एक कार दुर्घटना का शिकार हो गए हैं। बता दें, गुरुवार को वे अपने परिवार के साथ मंदिर जा रहे थे, जहां उनका कार से एक्सीडेंट हो गया। इस हादसे में थिरिमाने को चोटें आई है, जिसके बाद उन्हें कोलंबो से 205 किलोमीटर दूर अनुराधापुरा के एक अस्पताल में तुरंत भर्ती करवाया गया है। चौंतीस साल के थिरिमाने, जो अब लेजेंड्स क्रिकेट के न्यूयॉर्क स्ट्राइकर्स की ओर से खेल रहे हैं, उनकी फ्रेंचाइजी ने इस दुर्घटना की जानकारी देते हुए कहा कि उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। जांच के बाद हम बता पाएंगे कि वे सभी सुरक्षित और स्वस्थ हैं। लाहिरू थिरिमाने ने 2014 में श्रीलंकाई टीम के साथ टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता था। उनका योगदान उस सेमीफाइनल में भी था जब वे वेस्ट इंडीज के खिलाफ महत्वपूर्ण चौवालीस रन बनाए थे। पिछले साल 2023 में थिरिमाने ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास का ऐलान किया था। उन्हें भारत से खेले गए वनडे वर्ल्ड कप के लिए श्रीलंकाई टीम में शामिल नहीं किया गया था।